Please subscribe and don't forget to press the bell icon to get notified whenever we upload a new video.
Sambit पात्रा, आलोक शर्मा, संबित पात्रा, आलोक शर्मा, एक मिनट राघव, एक मिनट मनोजीत एक मिनट।
पता नहीं कोई hindu TMC में रह कैसे सकता है।
संबित पात्रा, क्या चुनाव जीतने के लिए 19 का चुनाव और आने वाले विधानसभा चुनाव जीतने के लिए जरूरी है कि अब 80 और पिचासी फीसदी के वोट बैंक में सेंधमारी की जाए, केवल BJP और आरएसएस को हिंदुओं का खैरख्वाह ना दिखाया जाए? इसीलिए कैलाश की यात्रा हो रही है, इसीलिए ब्राह्मण डीएनए हो रहा है, इसीलिए पंडालों को पैसे दिए जा रहे हैं। संबित पात्रा, क्या ये बातें आपको परेशान कर रही हैं भारतीय जनता पार्टी को? आलोक शर्मा जवाब देंगे आपकी बात का।
सुम
जी,
सुमित भाई, आप विश्वास नहीं कर सकते हैं विगत कुछ दिनों से कितनी खुशी की अनुभूति हो रही है। हर कोई हिंदू बनना चाहता है, हर कोई हिंदुओं के लिए काम करना चाहता है। उन्हीं हिंदुओं को जो नकारते थे, ये जो सेक्युलरिज्म शब्द के नाम पर जिस प्रकार हिंदुओं के ऊपर अत्याचार किया गया है ना, आज सब लोग एकदम फैंसी ड्रेस कंपटीशन में, लाओ मेरा जनेऊ कहाँ है, लाओ मेरा टीका कहाँ है, सारे प्रवक्ता टीका वीका लगा के, rahul gandhi भी देख रहे हैं ना आजकल लाल टीका इत्यादि लगा के भाषण कर रहे हैं, कितना अच्छा लग रहा है। देश में एक हिंदू माहौल माहौल बन रहा है। प्राचीन माहौल जो भारत का था वो भारतीय जनता पार्टी के कारण से वापस आ रहा है, अच्छी बात है। मगर याद करिए, जब हम छोटे-छोटे बच्चे थे और हमें भी जब हम बाहर खेलने के लिए जिद करते थे तो कई बार माँ समझाती थी कि अरे बच के जाना बेटा, अंधेरे के बाद घर वापस आ जाना। वेश बदल करके बच्चा चोरी करने वाला आता है। तो ये इलेक्शन आ रहा है ना, वेश बदल करके इच्छाधारी हिंदू बनकर ये सारे लोग वोट चोरी करने आ रहे हैं। जानते हैं ममता बनर्जी को बंगाल में क्या कहा जाता है?
बड़ा इल्जाम लगा रहे हैं।
मुमताज बेगम। आप जहां जाएंगे हर कोने में एक फोटो आएगा, ऐसे करके वो नमाज पढ़ रही है, वो दुपट्टा लगा के नमाज पढ़ रही है, कहीं पूजा का फोटो नहीं आएगा। और जितने भी मौलाना है जो नम, मस्जिदों में आदरणीय मौलाना जो नमाज पढ़ाते हैं, उनको इन्होंने ढाई हजार रुपए प्रति महीने का किस्त बांधा हुआ है, हजारों लोगों को मिल रहा है।
ठीक है।
और हिंदुओं के लिए दस हजार रुपए, अरे लाखों करोड़ों रुपए आप खर्च कर रहे हो, मौलानाओं को वेतन दे रहे हो, एक पंडित को आप वेतन नहीं देते, और ये दस हजार रुपए का सगुफा। पिछले साल दो सालों से तो आपने पंडाल में देखिए, ये हमारे लिए, मैं उड़िया हूं, हमारे लिए durga puja का बड़ा महत्व होता है।
ठीक है। संबित,
विजयदशमी के दिन अगर आप विसर्जन रोक दो, उससे ज्यादा घातक और अन्यायपूर्वक कुछ नहीं होता है।
डॉक्टर पात्रा, मुझे आप मुझे रिएक्शन लेने दीजिए आलोक शर्मा से।
आपने विजयदशमी पे आपने रोक दिया।
आलोक जी, बड़ा इल्जाम लगा रहे हैं संबित पात्रा कि चुनावी मौसम में भेष बदलकर इच्छाधारी हिंदू आ रहे हैं, और वो आप समझ रहे हैं किसकी ओर बोल रहे हैं, मुझे ज्यादा उसको एलोबरेट करने की जरूरत नहीं है।
हाँ
क्या ये वाकई में सच्चाई है कि अब आपको समझ में आ गया? एंटनी कमेटी ने भी कहा कि मुस्लिम तुष्टिकरण से काम नहीं चलेगा, हमको हिंदुओं के साथ खड़ा होकर दिखाना पड़ेगा, चौदह की हार के बाद जो आपकी इंटरनल कमेटी रिपोर्ट थी, इसीलिए ये हिंदू हिंदू हो रहा है क्योंकि चुनाव जीतना है। आलोक शर्मा।
देखिए, मैं समझता हूँ बिल्कुल सुमित भाई, ये बात बिल्कुल ठीक है कि भाजपा से पूछकर किसी को जनेऊ पहनना चाहिए, भाजपा से पूछकर किसी को तिलक लगाना चाहिए, क्योंकि हिंदुत्व का जन्म ही भाजपा ने दिया है। तो डिबेट तक की बात कर रहे हैं कि हिंदुत्व पर चर्चा हो रही है, आप पता नहीं कौन हिंदुत्व बनने की होड़ में आ गया है, मुझे नहीं पता है। मुद्दे की बात यह है कि BJP का नकली हिंदुत्व है। गाय, गऊ, गंगा, गीता, इन प्रतीकों के नाम पर केवल वोट मांग सकते हैं, वोट के अलावा इनके लिए कोई काम नहीं कर सकते हैं। शमशान कब्रिस्तान की बात तो होती है, लेकिन उसके बाद शमशान के लिए क्या किया कभी नहीं बताते हैं। दस हजार रुपये तो बहुत छोटा सा अमाउंट है, ममता जी बहुत बड़ा गुनाह कर रही हैं दस हजार रुपये देकर। BJP केंद्र की सरकार में बैठी है, एक एक लाख रुपए दिलवा दो ना इनसे, किसने मना किया है? आप दीजिए ना उनको पंडालों को एक एक लाख रुपए, दो दो लाख रुपए दीजिए ना, पांच पांच लाख रुपए दे दीजिए।
ठीक बात है,
मुद्दे की बात, मुद्दे की बात यह है कि आपने कहा कि हम धारा 370 हटाएंगे, आपने कहा चुनाव आ, सरकार बनने के बाद केस को कैसे मजबूत करें, आप आएंगे कश्मीरी पंडितों के हम ठेकेदार हैं, हम वापस पहुंचाएंगे, जो कश्मीर में श्रीनगर में पहुंचे थे वो परिवार भी वापस आ गए, राम मंदिर बनाएंगे, हमें केंद्र में सरकार दे दो, सत्ता दे दो, फिर कहा कि नहीं नहीं यूपी में सत्ता दे दो, अब कह रहे हैं यूपी के पंचायत चुनाव और जितवा दो, फिर हम राम मंदिर बनवा देंगे। हम पूछना चाहते हैं 26 राज्यों में आज गौवध पर जिस तरह से बैन लगा, 23 में कांग्रेस ने लगाया, सबसे पहले उत्तर प्रदेश में उन्नीस सौ बावन में पंडित नेहरू ने लगाया।
ठीक बात।
मुझे केवल ये बता दीजिए कि BJP ने कौन से राज्य में लगाया?
पर पर कांग्रेस के रुख में बदलाव तो आया है डॉक्टर आलोक आलोक भाई, आलोक भाई कांग्रेस के रुख में बदलाव तो आया है।
आप केवल और केवल हिंदुत्व की नहीं, देखिए मैं समझता हूं, देखिए नहीं, देखिए मैं समझता हूं कि मैं तिलक लग नहीं नहीं मैं एक
आपके आपके
कब थे?
मिनट, मैं देखिए मैं समझता
चुनाव के पहले घोषणा
पंडित
हूं, एक मिनट मैं उत्तर तो दूं,
पत्र में गौशाला की बात आ जाए,
नेहरू क्या यूपी के मुख्यमंत्री थे?
मैं उत्तर दूं,
देश में जो अच्छा हुआ पंडित नेहरू ने किया।
आपका डीएनए हिंदू का हो जाए,
पंडित नेहरू यूपी के मुख्यमंत्री
मैं उत्तर दूं?
तो ये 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 चीजें तो इशारा कर रही है ना आलोक शर्मा।
कब से बने आलोक जी? मुझे तो याद है स्वामी संपूर्णानंद थे।
नहीं भाई, उत्तर प्रदेश नहीं नहीं नहीं, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री नहीं थे, लेकिन जिस समय पर, अरे भाई पंडित नेहरू जी ने, अरे सुनेंगे, अरे बस सुनेंगे आप, देखिए आप बीच में बोलेंगे तो क्या फायदा होगा।
आप जो है हिंदू साधु संतों के नाम भी भूल गए हैं, सब पंडित नेहरू ने किया। अरे बताइए तो सही, आप पंडित नेहरू क्या यूपी के मुख्यमंत्री थे?
पंडित नेहरू उन्नीस सौ बावन में देश के प्रधानमंत्री पंडित नेहरू जी थे।
पंडित नेहरू ने कहां बैन लगाया? वो तो चिट्ठियां लिखते रहते थे मुख्यमंत्रियों को हर 15-20 दिन में।
अवस्थी जी, दिक्कत यह है कि आरएसएस से आप बिलोंग करते हैं तो इसलिए पंडित नेहरू जी का नाम नहीं सुन सकते आप, ये आपका दुर्भाग्य है।
नहीं, हम तो आप बताइए ना, आप सबको भूल के केवल पंडित नेहरू का नाम ले रहे हैं आलोक जी।
मुद्दे की बात यह है, हम तो कह रहे हैं कि भाई आप हिंदुत्व के लिए क्या-क्या करेंगे, गौ माता के लिए क्या करेंगे, जरा बताइए ना।
अरे आलोक जी, आप पंडित नेहरू के अलावा सब नेताओं को भूल गए हैं।
हम तो हाथ जोड़कर पूरी तरह से स्वीकार करेंगे।
सबको जो अच्छा हुआ देश में नेहरू जी के बाद हुआ, ये है आप लोगों की राजनीति।
अरे भाई हम पूरी तरह से स्वीकार करेंगे, हम तो कह रहे हैं
नेहरू जी के अलावा कुछ नहीं। हम सबको नेहरू गांधी
राघव, राघव
BJP की केंद्र
परिवार को
मैं आता हूं,
की सरकार
जो है सामने साष्टांग
आलोक जी मैं आता हूं, और मेहमान भी है,
एक एक लाख रुपया दे दे।
दंडवत करना चाहिए।
और और मेहमान
अरे भाई
मुझे याद है
भी है।
आप
या तो स्वामी
शांति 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 शांति
बिल्कुल देखिए, मैं समझता हूं
संपूर्णानंद थे, आपके मुंह से उनका नाम क्यों नहीं निकला?
शांति शांति शांति।
एक सवाल का उत्तर नहीं है भाजपा के पास।
राघव राघव राघव
नाम नहीं ले
नकली हिंदुत्व
शांति,
सकते ये नेहरू
अब नहीं
आलोक जी शांति।
जी के अलावा किसी नेता का।
चलेगा इस देश में।